हेलो नमस्कार दोस्ता हूं आप सभी का इस चैनल पर स्वागत करता हूं मैं मंदीप लामबाज आपके साथ डिसकस करने वाला हूं हरियाना पॉल्लिक सर्विस कमिशन के द्वारा एक अडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है जो कि आपकी आपकी पोस्त देखने मिलती है उनके रिगार्डिंग मिलता है यह अडवर्टाइजमेंट डेमबर 3 2021 देखने मिलता है जिसके लिए आपकी जो उनलाइन डेट है अप्लिकेशन करने के लिए वह आपकी तीन मार्ज से स्टार्ट होने वाला है और प्लोजिंग डेट आपकी दो अपरेंट तक रहने वाली है यह आपका 26 को यानि के कल के दिन आपके डेट के जो पुब्लिकेशन है यह पूरा का पूरा नौटिफिकेशन हरीना पर पुब्लिक सर्विस कमिशन के द्वारा रिलीज किया गया है जिसके रिगार्डिंग हम सारी चीज़ें डिसकस करने जानने वाले हैं इस वीडियो में तो वीडियो को लास तक जरूर देखते रहें अगर आप एचस के अलाइड पोस्ट से को अपलाई करना चाहते हैं सबसे पहले तो यहां पर जो कमिशन के वेबसाइट उस पर आपको यह नोटिफिकेशन मिल जाएगा अपनी पहले तो ज दूसरा आप अपलाई करने के लिए आपका तीन तारिक यानि की तीन अप्रेल तिल 11.55 तक आप यहां पर अपलाई कर सकते हैं इसके साथ यहां पर जो भी प्रोब्लम होती है तो इस help desk, email ID पर आप query भी आपनी दे सकते हैं नो से आपके यहां पर 6 वजे तक ठीक है इसके साथ जो post है किस किस category में आपकी कितनी post आई है तो HCS की regarding आपकी 48 post है जिसमें से आपकी 29 तो आपकी journal candidate के लिए SC के लिए आपके हरियाना में आपकी 8 post है आपकी 4 post आपकी BC हरियाना में है BCB हरियाना में आपकी 3 post है और AWS के लिए 4 post रहने वाली है ऐसे ही DSP की आपकी 7 post है ATO की 14 post है DFSC की 5 post है A class तसिलदार की 4 seat है आपके ARCS की 100 post है जो कि आपकी journal generator में ही आती है और इसके साथ AETO की 5 post है BDPO की 46 post है TM की 3 post है DFSO की 2 post है AEO की 21 post है टोटल आपकी 156 post है अन्रेजर के टेक्रीक में आपके 83 इसके अलावा यह जो post का वितन दिया हुआ है इसमें आप देख सकते हैं कि HCS के साथ साथ जो भी आपके इसके regarding जो executive branch है उन्हें भी post आई है जैसे कि DSP आपकी exercise and taxation officer district food supply controller या फिर एक क्लास तसिलदार या फिर assistant register cooperative societies assistant exercise and taxation officer block development and pancayat officer traffic manager district food and supply officer assistant employer officer तो यह employment office के regarding यहाँ पर officer के regarding भी post आई है यह आपका वितन रहता है इसके अलावा जो भी candidate यहाँ पर reserved है या disability से आपका pursue करता है तो फिल कर रहा है तो यहाँ पर यह कुछ आपकी उनका दिया हुआ है आप चेक जरूर कर लें राइट tentative जो schedule है सबसे important है कि exam कब होगा जो आपका preliminary exam है वो आपके में आपका May June 2021 में होने वाला है return exam में भी आपका अगस्ते 2021 में और इसके साथ साथ जो भी आपका interview है या personality test है वो बाद में आपका announce किया जाएगा अभी उसके बारे में कोई भी information नहीं है HCS से और अधर जो allied post हैं service हैं उनके regarding यहां पर three stages आपकी follow की जाएंगी सबसे पहले आपका preliminary exam होगा जिसमें two papers होंगे 200 number का होगा फस्ट जो paper होगा वो आपका journal studies का होगा और जो civil service aptitude test होगा जिसको हम seaset बोलते हैं वो आपका hindered number का होने वाला है और जो आपका paper two है यह भी आप ख्याल रखें कि paper two सिरफ और सिरफ आपको qualifying mode पे रहेगा इसमें आपको 33% number लेने होंगे तो यह एक तरीके से यहां पर आप चेक भी कर सकते हैं आपकी screen पर ठीक है तो यह आपका paper two सिरफ और सिरफ आपका 33 पर अगर score करेंगे तो आपका य जो भी candidate आपका यहां पर जो भी आपके main examination है उनके regarding आप कुछ eligibility check कर सकते हैं इसके साथ साथ यहां पर जो main exam होगा उस वो 600 number को होगा और four papers उसमें होंगे फर्स पेपर आपका English का होगा एंडर्ण मार्क्स का हिंदी आपका second paper होगा इंद देवनागरी स्क्रिप्ट एंडर्ण मार्क्स और journal studies का 200 मार्क्स का paper होने वाला है वन option जो भी आपका optional होगा वो 200 number का होने वाला है यहां पर जो आपकी main में आप written examination देगी यानि कि optional exam के लि यह आपके mention कियो हैं इन में से कोई भी आप चूज कर सकते हैं इसके साथ साथ जो भी compulsory subject है उन में से अगर आप written examination यानि कि optional लेना जाते हैं तो इनका code यह रहेगा यह आपका यहां पर mention किया हुआ मिलता है इसके साथ साथ जो personality test होगा वो आपका 75 number को होगा यह भी आप य दोड़ा यह लिया जाएगा इसके साथ साथ आपकी और भी जो इसमें information है वो आपकी eligibility आप क्या है वो भी आप देख लें age limit आपका यहां पर 18 से लेकर आपके 42 साल तक आपकी उमर होने चाहिए और जो आपकी 1-1-2021 तक ही आप इसमें consider करें यह आपका यहां पर mention किया जो DSP के post है उसके लिए आपका 27 से 18 से 27 के बीच में आपकी age होनी सही है कुछ relaxation भी दिया हुआ है age wise तो यह भी आप चेक कर लें जरूर राइट इसके साथ साथ यहां पर और भी जो information है वह आपका अगर DSP के लिए deputy superintendent के लिए आपकी यहां पर apply करना साथ है तो आपकी कुछ दिया हुआ है वो भी आप एक बार थोरोली पर जरूर ले apply करने से पहले पहले राइट यहां पर जो application fees है वह 1000 रुपे रहेगी जरनल कंडिडेट की और उसके साथ साथ जो 200 रुपे अधर कंडिडेट की रहने वाली है यहां पर अगर कोई disabled person है तो उसकी आपकी यह signature भरेंगे और फिर submit करके आपका सभी जो complete आपकी application form है वो आपका complete हो जाएगा that's it यही आपको करना है इसके साथ साथ यहां पर जो भी और जो भी आपकी eligibility है जो भी आपकी relaxation है हुआ भी आप जरूर चेक करने ताकि आपको future में ना उपानी पड़ी इसमें सबसे important यही बा पूरा पूरा पीडियाफ है वो आपको description में मिल जाएगा वहां से download करके पर थोरोली पड़ जरूर लें पर काफी मैध पूर्ण है क्योंकि आपका यह एक service यहां पर HCS की यानि कि हरियाना service public service commission के द्वारा बहुत बड़ी post बहुत बड़ी काफी इंदजार था इस advertisement का तो